Hello everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे Bank Nifty की। NSE यानी कि National Stock Exchange ने Bank Nifty की जो weekly expiry option contract cycle होती है उसमें कुछ Changes किए हैं। तो इस वीडियो में हम बहुत ही आसान भाषा में ये समझेंगे कि ये Changes क्या हैं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर हम करंट प्रोसेस की बात करें और अगर आप Bank Nifty में ऑप्शन ट्रेड करते हैं तो आपको I am sure कि मालूम होगा कि एक टाइम पे हमेशा तेरह जो Bank Nifty के ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो ओपन होते हैं। इसमें से सात होते हैं Weekly Expiry Contracts, तीन होते हैं Monthly Expiry Contracts और तीन होते हैं Quarterly Expiry Contracts. ये मैंने आज अर्लियर इन द डे में एक NSE की वेबसाइट से स्क्रीनशॉट लिया था। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि तेरह Bank Nifty के ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट ओपन है विद थर्टीन डिफरेंट डेट्स और ये सभी independent होते हैं, यानी कि इनमें कोई भी ओवरलैप नहीं होता। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो Weekly Expiry के कॉन्ट्रैक्ट हैं वो इन सात डेट्स के ओपन है, Monthly Expiry के ये तीन कॉन्ट्रैक्ट्स ओपन है और Quarterly Expiry के ये तीन कॉन्ट्रैक्ट्स ओपन है। यानी कि जब Monthly Expiry अगर तीस दिसंबर को होगी तो वो Weekly Expiry में इंक्लूड नहीं किया जाएगा। तो Monthly और Quarterly Expiry को छोड़ करके seven independent weekly expiry contracts हमेशा ओपन होते हैं। तो जैसे अगर कल क्या होगा, कल तेईस दिसंबर का जैसे अब कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हो चुका है, यानी कि ये खत्म हो चुका है, तेईस दिसंबर बीत चुकी है, तो कल एक नया कॉन्ट्रैक्ट ओपन हो जाएगा क्योंकि तेईस दिसंबर का हट जाएगा। वहां पे आइडली होना चाहिए चौबीस फरवरी का, लेकिन चौबीस फरवरी का already monthly expiry contract open है, तो ये तीन मार्च का एक कॉन्ट्रैक्ट कल ओपन हो जाएगा। और अगले वीक क्या होगा, जब तीस दिसंबर आएगी तो हमारा Monthly Expiry Contract एक्सपायर हो जाएगा और उस दिन एक मार्च का, इकतीस मार्च का एक Monthly Expiry Contract ओपन हो जाएगा। और एट द सेम टाइम क्योंकि Quarterly में से एक कम हो गया है, वो Monthly में चला गया है, तो यहाँ पे उनतीस दिसंबर जो कि Last Thursday है दिसंबर क्वार्टर का, उसका एक कॉन्ट्रैक्ट ओपन हो जाएगा। तो हर टाइम पे आपके तेरह कॉन्ट्रैक्ट ओपन होते हैं, सात Weekly, तीन Monthly और तीन Quarterly. और आप जानते हैं कि जो Weekly Expiry होती है वो Thursday ट्रेडिंग जब खत्म होती है एंड ऑफ द डे में तो तब होती है। Monthly जो कॉन्ट्रैक्ट होता है वो last Thursday of the month expire होता है। सिमिलरली Quarterly Expiry भी last Thursday of the quarter होती है। और अगर Thursday को कोई trading holiday है तो ये expiry एक दिन पहले होती है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको करंट प्रोसेस अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। और अब अगर बात की जाए कि भाई इसमें चेंज क्या किया जा रहा है, तो NSE यानी कि National Stock Exchange ने एक सर्कुलर जारी किया है और उन्होंने बोला है कि Bank Nifty index के Weekly Option Contracts में कुछ बदलाव करने वाले हैं। तो ये बदलाव सबसे पहले तो इक्कीस जनवरी दो हज़ार बाईस से लागू होंगे, यानी कि तब तक जो भी प्रोसेस है वो सेम रहेगी। इक्कीस जनवरी दो हज़ार बाईस के बाद ये Changes इंप्लीमेंट किए जाएंगे। और Changes क्या हैं? Changes ये हैं कि अभी तक हमने देखा था कि हर डेट पे सात Weekly कॉन्ट्रैक्ट हमेशा ओपन रहते थे, जो कि 21 जनवरी 2022 से घटा करके सात से चार कर दिए जाएँगे। हालाँकि अगर 21 जनवरी को भी कोई भी एडिशनल कॉन्ट्रैक्ट ऑलरेडी ओपन है तो वो मैच्योरिटी डेट तक ओपन रहेंगे, उसमें कोई चेंज नहीं किया जाएगा। और 21 जनवरी 2022 से लेकर के 3 मार्च 2022 तक कोई भी नया Weekly Expiry Contract ऐड नहीं होगा। तो अगर हम एक एग्जांपल के लिए समझें तो जब 20 जनवरी जो कि एक Thursday है, 20 जनवरी का जब कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर होगा Weekly, तो आइडियली क्या होना चाहिए था 21 जनवरी को? 21 जनवरी को ये सभी कॉन्ट्रैक्ट तो ओपन होने ही चाहिए थे 6, प्लस क्योंकि 20 जनवरी का कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हो गया तो एक नया कॉन्ट्रैक्ट ओपन होना चाहिए था 24 मार्च का, ताकि ओवरऑल सात रहें। लेकिन 21 जनवरी से क्योंकि ये चेंज किया जा रहा है तो नया कॉन्ट्रैक्ट कोई ओपन नहीं होगा। सिमिलरली उसके बाद जैसे 3 फरवरी का कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर होगा तब भी कोई नया नहीं होगा, 10 फरवरी का जब कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर होगा तब भी कोई नया कॉन्ट्रैक्ट ओपन नहीं होगा। जो कि एग्जिस्टिंग हमारे ओपन कॉन्ट्रैक्ट हैं वो ओपन ही रहेंगे। तो 3 मार्च तक इसमें कोई भी चेंज नहीं किया जाएगा। लेकिन 4 मार्च जब आएगी, 4 मार्च 2022, तब से दोबारा से 4 कॉन्सेक्यूटिव Weekly Expiry Contract ओपन रहेंगे और तब से हमेशा जैसे कि अभी 7 Weekly, 3 Monthly और 3 Quarterly रहते थे, तब मार्च 4 मार्च के बाद से 4 Weekly, 3 Monthly और 3 Quarterly कॉन्ट्रैक्ट ओपन रहेंगे। तो 4 मार्च को कौन-कौन से कॉन्ट्रैक्ट ओपन रहेंगे आप यहाँ पे देख सकते हैं। जो Weekly कॉन्ट्रैक्ट होंगे वो 10 मार्च, 17 मार्च, 24 मार्च और 7 अप्रैल के होंगे। Monthly 31 मार्च, 28 अप्रैल और 26 मई के होंगे और Quarterly 30 जून, 29 सितंबर और 29 दिसंबर के होंगे। और अब अगर बात की जाए कि भाई इसका जो Bank Nifty के ऑप्शन ट्रेडर है उनके ऊपर क्या इंपैक्ट हो सकता है, तो मुझे मेरी पर्सनल ओपिनियन में मुझे नहीं लगता कि इसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट होगा। शायद NSE इसलिए ये कर रहा है क्योंकि मे बी जो भी बाद के Weekly कॉन्ट्रैक्ट है उसमें ज़्यादा लिक्विडिटी नहीं होती होगी, तो वो अपने कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर को थोड़ा सा स्ट्रीमलाइन कर रहे हैं। इससे रादर फायदा ही होगा क्योंकि लिक्विडिटी बढ़ेगी। पहले आज की डेट में 7 डिफरेंट कॉन्ट्रैक्ट में जो लोग अपना कॉन्ट्रैक्ट पोजीशन ओपन रखते हैं, वो जब 3 कॉन्ट्रैक्ट उसमें से कम हो जाएँगे तो बाकी 4 कॉन्ट्रैक्ट में जो एडिशनल लिक्विडिटी है वो आ जाएगी। तो इन ए वे लिक्विडिटी में हेल्प करेगा। तो ओवरऑल ये Bank Nifty के जो ट्रेडर्स हैं उनके लिए अच्छी बात होनी चाहिए। और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये टॉपिक पूरी तरह से समझ आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और अपने कमेंट देके हमें फीडबैक दीजिए। Thanks so much for watching the video and God bless you all.